हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 16 अक्टूबर और आज के इस वीडियो में हम 16 अक्टूबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले रिवीजन करेंगे सैटरडे को जिन क्वेश्चंस का हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया था, इसका क्विक रिवीजन करते हैं। हमास ने इसराइल पर जो हमला किया, इस हमले को इसने अल अक्सा फ्लड नाम दिया। हमास क्या है? पैलेस्टाइन का एक आतंकी संगठन है। आठवें क्रम का ब्रिक्स जो अंतरराष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा सम्मेलन था, ये दिल्ली में आयोजित किया गया। फोर्ब्स के विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ताओं की जो लिस्ट जारी की गई थी, इसमें शामिल इकलौती पब्लिक सेक्टर यूनिट बना था एनटीपीसी। ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो इस साल का रिलीज किया गया है, भारत को 111वें स्थान पर रखा गया है। मेंटल हेल्थ डे जो वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे है, 10 अक्टूबर को मनाया गया। <clears throat> विश्व एथलेटिक्स ने इस साल एथलीट ऑफ द ईयर के लिए नीरज चोपड़ा को नॉमिनेट किया है। इसरो का दूसरा पोर्ट ये बनने जा रहा है तमिलनाडु के थूथुकुडी में। पहला स्पेस पोर्ट इसका आंध्र प्रदेश में है। हाल ही में रेल लिंक पद्मा ब्रिज का उद्घाटन ये किया गया है पड़ोसी बांग्लादेश में। जलवायु परिवर्तन से जुड़ा ये जो स्पिनोजा पुरस्कार है, ये रिसेंटली डॉक्टर जॉयता गुप्ता ने जीता है और 2023 के लिए नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित की गई है नरगिस मोहम्मदी। तो ये सभी क्वेश्चंस हम लोगों ने सैटरडे की क्लास में पढ़ा था और संडे की क्लास में वीकली रिवीजन कर लिया था। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। सवाल है, इजराइल ने हमास के खिलाफ जो लड़ाई जारी की है, इस कोड को क्या नाम दिया गया है? बीते तीन से चार दिनों से मैं आप लोगों को इजराइल और पैलेस्टाइन की हिस्ट्री बता ही रही थी और बता भी चुकी हूँ कि भाई ये वाले क्षेत्र में जो आप ग्रीन वाला क्षेत्र देख रहे हैं, अच्छा सबसे पहले ये समझने से पहले जो नए स्टूडेंट हैं उन्हें तो ये बता दें हम कि इजराइल वर्ल्ड मैप में कहाँ एग्जिस्ट करता है। तो आप देख पा रहे हैं एशिया के नक्शे में ये है इंडिया। इंडिया से यदि आपको इजराइल जाना है तो गल्फ ऑफ आदेन, बाबे मंडल होते हुए आप पहुंचेंगे रेड सी यानी कि लाल सागर। लाल लाल सागर से क्रॉस किए तो ये आप पहुंचे मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर, और भूमध्य सागर से ही सीमा साझा करता हुआ एक छोटा सा देश है इजराइल। पॉपुलेशन एक करोड़ से भी यहाँ की कम है। इजराइल जिसकी capital Jerusalem, currency Israeli new shekel, यहाँ से सत्ता में फिर से वापसी हुई है बेंजामिन नेतन्याहू की, जो कि वर्तमान समय में यहाँ के प्रेसिडेंट है, सॉरी प्राइम मिनिस्टर हैं। तो इजराइल और पैलेस्टाइन का जो विवाद है अभी से नहीं, ये साठ सत्तर साल से ज्यादा पुराना इतिहास है इसका। मेडिटेरियन सी से सीमा साझा करता हुआ इजराइल आप देख पा रहे हैं। पैलेस्टाइन आपको नक्शे में नहीं दिखाई दे रहा, कहाँ गया पैलेस्टाइन यानी कि फलस्तीन? एक्चुअली में ये गायब हो चुका है। यदि आप देखें तो ये वाला जो ग्रीन क्षेत्र है ये ग्रीन क्षेत्र पहले पैलेस्टाइन हुआ करता था और धीरे धीरे आप कह सकते हैं कि यरूशलेम, माफ कीजिएगा, इजराइल इसे निगल गया। निगल गया यदि मैं शब्द कहूं तो कोई गलत भी नहीं होगा, क्योंकि इसका कोई अब अस्तित्व देखने को नहीं मिलता है पैलेस्टाइन का। और पैलेस्टाइन और इजराइल के बीच में ये जो लड़ाई है ये कोई नई नहीं है, ये बहुत पुरानी है, जो कि आए दिन हिंसा का रूप लेते रहती है। तो अभी क्या हुआ है कि पैलेस्टाइन का जो आतंकी संगठन था हमास, इसने इजराइल पर जो हमला किया था इसे नाम दिया था अल अक्सा फ्लड। ये फ्राइडे या सैटरडे की क्लास में मैंने आपको बताया था। आप क्वेश्चन को पलट दीजिए, इजराइल ने हमास के खिलाफ जो लड़ाई जारी की या जो बदला ले रहा है, इस बदले को नाम इसने दिया है ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमास एक फिलिस्तीनी उग्रवादी समूह है जो कि गाजा पट्टी के कुछ क्षेत्रों में अपना कंट्रोल रखता है। अभी गाजा पट्टी कहाँ है? यही है भाई इसकी लोकेशन। ये इजराइल जो मैंने आपको दिखाया, मिस्र, इजिप्ट जिसे आप कह सकते हैं, और भूमध्य सागर के बीच लगभग 41 किलोमीटर लंबा और 10 किलोमीटर चौड़ा क्षेत्र है। यहाँ 2.3 मिलियन लोग रहते हैं, जो कि दुनिया में सबसे अधिक घनत्व, जनसंख्या घनत्व वाले क्षेत्रों में से एक है। ऑपरेशन अजय, तो ये भी आप रिलेट कर सकते हैं कि भारत सरकार के द्वारा इजराइल में फंसे जो भारतीय है, इस हिंसा के माहौल के बीच से उन्हें निकालने के लिए ऑपरेशन अजय की शुरुआत की गई है। सेम वैसे ही यूक्रेन में जब रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट चर्चे में था, उस समय यूक्रेन से भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन गंगा चलाया था। तो पैलेस्टाइन इजराइल दोनों पड़ोसी, मतलब कि हिंसा वाली घटना हम देख रहे हैं। सेम वैसे ही यहाँ यदि देखिए ऊपर में रशिया यूक्रेन ये भी पड़ोसी लड़ भिड़ गए। और देखिए पड़ोसियों के साथ ना ना बनने का ये भारत पाकिस्तान के आ, साथ बस नहीं है, ऐसे कई ऐसे देश हैं जिनकी पड़ोसियों के साथ नहीं बनती और ऐसी आए दिन हम घटनाएं सुनते रहते हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य के मरचा धान को जीआई टैग मिला है? तो रिसेंटली बिहार का ये प्रोडक्ट है मिर्चा धान, जो कि पश्चिमी चंपारण जिले में उगाया जाता है। ये काली मिर्च के जैसे दिखाई देता है और इसलिए इसे मिर्चा या मरचा धान के नाम से जाना जाता है। तो उस हिसाब से यदि हम देखें तो अब ना बिहार में जीआई टैग प्राप्त प्रोडक्ट्स की संख्या ये हो गई है छह। इसके पहले मैं आपको शाही लीची, जर्दालू आम, मगही पान, कतरनी चावल और मिथिला मखाना ये पढ़ा ही चुकी हूँ। इसके अलावा अब मिर्चा चावल भी आप इसमें ऐड कर लीजिए। जीआई टैग यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग ये सबसे पहली बार मिला था ना 2004 में। किसे मिला था? तो ये दार्जिलिंग की चाय को मिला था। हालांकि ऑप्शंस के थ्रू हम अन्य जीआई टैग को रिलेट करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बिहार को मैप के थ्रू देख लेते हैं। बिहार जिसकी राजधानी पटना, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, एकमात्र नेशनल पार्क है वाल्मीकि नेशनल पार्क। यहाँ राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व कैमूर में बनने जा रहा है। जाति आधारित जनगणना कराने वाला ये पहला राज्य है और प्रधानमंत्री जनधन योजना के क्रियान्वयन में बिहार ही रहा है टॉप पर। नीति आयोग के द्वारा जो हेल्थ इंडेक्स रिलीज किया गया था इसमें सबसे नीचे है स्कूल, मतलब एजुकेशन के मामले में भी, साक्षरता के मामले में भी आ, शिक्षा मंत्रालय ने जो रिपोर्ट रिलीज की थी बिहार सबसे नीचे है। अभी हमने पश्चिमी चंपारण डिस्कस किया मरचा चावल से। पूर्वी चंपारण में आप रिलेट करेंगे दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बनने जा रहा है। ये करंट अफेयर में हालांकि मैंने आप लोगों को पढ़ा रखा है। ओडिशा का कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसे जीआई टैग मिला, तो देखिए यहाँ की एक मिठाई है रसबली, रिसेंटली इसे जीआई टैग मिला है। जम्मू कश्मीर की बसोहली पेंटिंग, बसोहली पेंटिंग इसे जीआई टैग मिला है। और क्या बताया, जम्मू कश्मीर का एक प्रोडक्ट है ना जो हाल फिलहाल में हमने डिस्कस किया है, ये हो जाएगा पश्मीना। गोवा का काजू जिसे अभी हाल फिलहाल में जीआई टैग मिला है, ये भी करंट का ही सवाल है। ICC one day international world cup में सबसे अधिक शतक लगाने वाले जो खिलाड़ी बन गए हैं ये बन गए हैं हिटमैन रोहित शर्मा। ये भारतीय टीम के कैप्टन भी है। इन्होंने वर्ल्ड कप की 19 पारियों में सबसे अधिक यानी कि सेवन शतक सेंचुरी लगाए हैं। तो रोहित शर्मा इस मामले में टॉप पर है। फिर सचिन तेंदुलकर हैं, दोनों भारत से हैं। फिर ऑस्ट्रेलिया के रिकी पॉन्टिंग और श्रीलंका के संगा कुमारा कुमार संगाकारा दोनों पांच पांच शतक लगाए हैं। तो साथ ही वर्ल्ड कप में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड इनके नाम हो गया है। और रोहित शर्मा ने ये उपलब्धि वर्ल्ड कप में अभी अफगानिस्तान के खिलाफ खेले गए मैच में हासिल करी है। तो रोहित ने सबसे अधिक छक्के लगाने के रिकॉर्ड में क्रिस गेल का रिकॉर्ड ये अभी कुछ दिन पहले ही तोड़ा था। ये हमने आपको करंट अफेयर में पढ़ाया है। हालांकि विराट कोहली सबसे तेज तेरह हजार रन का रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है। शुभमन गिल तो ऑरेंज कैप, ऑरेंज कैप जिन्होंने सबसे ज्यादा रन लिए थे आईपीएल में, ऑरेंज कैप ही कप नहीं है। महेंद्र सिंह धोनी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले चुके हैं, लेकिन अभी ये रिलायंस जियो, जियो मार्ट के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं महेंद्र सिंह धोनी। ये चेन्नई सुपर किंग्स के लिए खेलते हैं, चेन्नई सुपर किंग्स के कैप्टन हैं और इस बार चेन्नई सुपर किंग्स से ही इन्हीं की कैप्टनसी में विजेता थी पांचवी बार। ह्यूरन इंडिया रिच लिस्ट 2023 के अनुसार सबसे अमीर भारतीय कौन है? तो रिसेंटली मुकेश अंबानी ये बने हैं देश के सबसे अमीर व्यक्ति। अभी ह्यूरन ने अपनी rich list, India rich list जारी की है इसके अनुसार, और इस मामले में इन्होंने गौतम अडानी को पीछे छोड़ दिया है। हालांकि यहाँ पर मुकेश अंबानी की भी संपत्ति लिखी हुई है, गौतम अडानी की भी, लेकिन कभी भी एग्जाम का पार्ट नहीं बनेगा। और संपत्ति का क्या है, ये हर दिन इनकी बढ़ेगी घटेगी, चेंज होते रहती है, ठीक है।
तो बस वन लाइनर में ही याद रख सकते हैं। मुकेश अंबानी ये रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के मालिक हैं और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा इसका जो पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है ये कहाँ बनने जा रहा है? तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई में बनने जा रहा है। गौतम अडानी, अडानी ग्रुप से आप क्या रिलेट कर सकते हैं? देखिए कराईकाल पोर्ट ये कहाँ है भाई? पुदुचेरी में है और इसका अधिग्रहण रिसेंटली अधिग्रहण किसने कर लिया है? अडानी ग्रुप के ही द्वारा किया गया है। हालांकि एक पोर्ट ना आप रिलेट कर सकते हैं इजराइल से, इजराइल के हाइफा पोर्ट का भी अधिग्रहण अडानी ग्रुप ने किया था। रतन टाटा, देखिए टाटा ग्रुप के पास ना नई संसद भवन को बनाने का टेंडर मिला था, लगभग एक हजार करोड़ में ये काम इन्होंने कंप्लीट किया दिल्ली में। अदार पूनावाला ये कौन है? तो ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जिसका हेडक्वार्टर पुणे महाराष्ट्र में है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के ये सीईओ हो जाएंगे। ये वही सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है जिसने कि कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड का निर्माण किया था। कोवैक्सीन का निर्माण भारत बायोटेक ने किया था। आगे चलते हैं, बत्तीसवें क्रम का सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? कई बार मैं आपको पढ़ा ही चुकी थी कि बत्तीसवें क्रम के सरस्वती सम्मान की विजेता घोषित हो चुकी हैं, जो कि शिवशंकरी रही थी। इनकी रचना सूर्यवंशम, ये वामसाम लिखा है, मैं इसे ठीक कर दूंगी, वंशम है, सूर्यवंशम, इसके लिए इन्होंने ये जीता है। इस अवार्ड की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। पहली बार इसके विजेता अमिताभ बच्चन जी के पिता हरिवंश राय बच्चन जी थे। ये के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। संविधान की अनुसूची आठ में जो बाईस भाषाएं हैं उसमें किसी गद्य या कविता के लिए प्रतिवर्ष दिया जाता है। पंद्रह लाख रुपए नगद, इसमें सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड कराया जाता है। पिछले दस साल के भीतर प्रकाशित किसी उत्कृष्ट कृति के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। वैसे ही आप रिलेट करें तो व्यास सम्मान जो पिछले साल के विजेता थे, नाम घोषित हुआ था जो ज्ञान चतुर्वेदी थे। अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, ये भी मैं दो हज़ार बाईस का ही रिलेट करूंगी क्योंकि इस साल के अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के विजेता जॉर्जिया गोस्पोदिनोव है। ये पढ़ाया हालांकि मैंने आपको, पिछले साल की विजेता भारतीय मूल की गीतांजलि श्री है। और इस साल नोबल शांति पुरस्कार यानी कि नोबल पीस प्राइज जो जीता है ये किसने जीता है? ईरान की मानवाधिकार कार्यकर्ता नरगिस मोहम्मदी ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत का पहला वेटलैंड शहर कौन बनेगा? अभी तक मैं आपको वेटलैंड कोई साइट घोषित होती थी वो बताती थी, यहाँ पढ़िए वेटलैंड शहर जो कि देश का पहला वेटलैंड शहर बनने जा रहा है उदयपुर। उदयपुर जिसे राजस्थान का सिटी ऑफ लेक कहा जाता है। तो राजस्थान सरकार पर्यावरण और वन विभाग के सहयोग से उदयपुर जिसे झीलों का शहर कहते हैं, इसे भारत के पहले वेटलैंड शहर के रूप में विकसित किया जाएगा। रिपोर्ट के अनुसार शहर को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के संभावित रामसर कन्वेंशन की साइट में चुना गया है, जो कि दुनिया भर के वेटलैंड समृद्ध क्षेत्रों द्वारा प्रतिष्ठित मान्यता है।
वेटलैंड क्या होती है? आर्द्र भूमि, जल और थल के बीच का दलदला क्षेत्र जो कि जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है और उन्हें संरक्षित किया जाना आवश्यक होता है। और वेटलैंड को संरक्षित करने को लेकर के ना 1971 में एक कन्वेंशन हुआ था जिसे आप रामसर कन्वेंशन के नाम से जानते हैं। रामसर ये ना ईरान का शहर था, यही हुआ था, इसलिए इस जगह के नाम पर इसे आप रामसर कन्वेंशन के नाम से जानते हैं। और वेटलैंड को संरक्षित करने के लिए ये जो दिन मनाया जाता है वेटलैंड डे, और यहाँ पर आप कंफ्यूज ना हो जाएं कि क्या लिखा है, मैंने ओरली बता देती हूँ। 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। तो उदयपुर ये राजस्थान का शहर है जिसे राजस्थान का सिटी ऑफ लेक कहते हैं। कोटा तो ये देश की पहली ट्रैफिक लाइट फ्री सिटी बनी थी, देश की पहली, दुनिया की दूसरी। दुनिया की पहली कौन थी? भूटान की कैपिटल थिम्पू। ये करंट अफेयर में अभी हाल फिलहाल में मैंने आप लोगों को पढ़ाया है। लगातार छठवीं वर्ष भारत की सबसे स्वच्छ सिटी। इसके अलावा अभी हाल फिलहाल में एक रिपोर्ट आई थी, वायु सर्वेक्षण सबसे स्वच्छ वायु भी इंदौर की ही बताई गई थी। सांची से आप क्या रिलेट सक, रिलेट कर सकते हैं? भारत की पहली solar city, first solar city of India Madhya Pradesh के सांची में तैयार हुई है। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सिनेमा दिवस जो कि मनाया जाता है अक्टूबर 13 को। पहली बार राष्ट्रीय सिनेमा दिवस 2022 में मल्टीप्लेक्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया द्वारा मनाया गया था। पिछले साल राष्ट्रीय सिनेमा दिवस पर लगभग 6.5 मिलियन से अधिक लोग सिनेमा घरों में गए थे। वन लाइनर में ही याद रखें, सिनेमा डे 13 अक्टूबर। 11 अक्टूबर को मनाया जाता है इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे। और भारत में जो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे है ये January महीने की 24 तारीख को मनाया जाता है। इसके बाद 10 अक्टूबर को क्या मनाया गया है? नेशनल पोस्टल डे, राष्ट्रीय डाक दिवस। अंतरराष्ट्रीय ये 10 अक्टूबर को हम पढ़ेंगे। 8 अक्टूबर को इंडियन एयर फोर्स डे मनाया गया है। और इंडियन एयर फोर्स का प्रभार अभी कौन संभाल रहे हैं वर्तमान में? वी आर चौधरी, यानी कि विवेक राम चौधरी। आगे चलते हैं, Satyajit Ray life time achievement award के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है माइकल डगलस को, जो कि एक प्रसिद्ध बॉलीवुड सॉरी हॉलीवुड अभिनेता है। पिछले साल का ये जो Satyajit Ray life time achievement award है इससे सम्मानित किए गए थे Spanish film director Carlos Saura 2022 में। और ये प्रोवाइड कराया जाता है जो गोवा में इंडियन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल होता है ना, वहां पर। अब इस साल होगा तो माइकल डगलस सम्मानित किए जाएंगे। रजनीकांत जी, इन्हें इसी इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और इसके अलावा रजनीकांत को अभी जो आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप होने इसके लिए गोल्डन टिकट दिया है बीसीसीआई ने। अल्लू अर्जुन इस साल ये नेशनल फिल्म अवार्ड में बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीते हैं। बेस्ट एक्ट्रेस में आलिया भट्ट और कृति सेनन है। आगे चलते हैं, सितंबर महीने के लिए मेंस कैटेगरी में जो प्लेयर ऑफ द मंथ है ये चुने गए हैं शुभमन गिल। शुभमन गिल हालांकि ये गुजरात टाइटंस के लिए खेलते हैं आईपीएल में, जिन्हें सितंबर मंथ के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है आईसीसी के द्वारा, जिसकी स्थापना 1909 में हुई। दुबई में मुख्यालय, ग्रेग बार्कले इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। M S Dhoni Chennai Super Kings के लिए खेलते हैं, पांच बार चेन्नई सुपर किंग्स के नाम ये टाइटल है, मतलब जीतने का। सीएसके और मुंबई इंडियंस दोनों के पास पांच पांच टाइटल हो गए हैं, जिन्होंने आईपीएल में सबसे ज्यादा जीत हासिल करी है। और इसके अलावा रोहित शर्मा, जस्ट हमने डिस्कस किया है, सबसे ज्यादा सिक्स लगाने का रिकॉर्ड इन्होंने ही बनाया है और इस मामले में इन्होंने वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर क्रिस गेल को पीछे छोड़ा है। मोहम्मद शमी, इन्होंने पर्पल कैप जीता था इस बार के आईपीएल का, सबसे ज्यादा विकेट लेकर के। और अभी मैंने क्वेश्चन में बताया कि सबसे ज्यादा जो रन बनाए, रन बनाता है जो खिलाड़ी सबसे ज्यादा, उसे मिलता है ऑरेंज कैप, जो कि जीता था शुभमन गिल ने। आगे चलते हैं, हाल ही में किस राज्य ने मिशन शक्ति abhiyan के चौथे चरण की शुरुआत की है? इसकी शुरुआत रिसेंटली उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। महिलाओं को सशक्त बनाने, इन्हें इंडिपेंडेंट बनाने यानी कि आत्मनिर्भर बनाने के लिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट मिशन शक्ति लेकर के आई थी और अभी रिसेंटली इसका चौथा चरण इन्होंने लॉन्च कर दिया है। उत्तर प्रदेश जिसकी राजधानी लखनऊ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है। लोकसभा सीटें 80, राज्यसभा सीटें 31 है। नेशनल पार्क में Pilibhit, Amangarh, Dudhwa, Ranipur wild life sanctuary. कुछ करंट से यदि आप रिलेट करें तो भगवान श्री राम की जो नगरी है अयोध्या, ये उत्तर प्रदेश की पहली सोलर सिटी बनने जा रही है, जबकि देश की पहली सोलर सिटी ये सांची मध्य प्रदेश है। एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट जेवर एयरपोर्ट नोएडा में बनेगा और इसी नोएडा में इस साल के अंत तक देश की पहली पॉड टैक्सी चलाई जाएगी। बच्चों के लिए हेल्थ कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश है और यहाँ इसकी राजधानी लखनऊ में पहला बंदरवन स्थापित होने जा रहा है। कर्नाटक ने महिलाओं को फ्री बस सर्विस प्रोवाइड कराने के लिए शक्ति योजना की शुरुआत की थी। राजस्थान से आप क्या रिलेट कर सकते हैं? बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला ये पहला राज्य है। इसके अलावा और बिहार के बाद इसने जाति आधारित जनगणना कराने का फैसला किया है। मध्य प्रदेश के उज्जैन से यदि आप रिलेट करेंगे, क्योंकि इस साल के बजट में इस बात का उल्लेख आया था कि भारत का जो पहला यूनिटी मॉल है ये इसी उज्जैन में स्थापित किया गया। मैंने कल आपसे पूछा था भारत और किस देश ने सामाजिक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किए, आंसर इसका अर्जेंटीना था। आज का सवाल आपका है, मालदीव के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? आंसर इसका आप कमेंट बॉक्स में बताइए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.